जय श्री कृष्णा, राधे राधे। वेलकम बैक टू माय चैनल, जहां हम बातें करते हैं लड्डू गोपाल के भोग, वस्त्र और श्रृंगार के बारे में। पूजा पाठ से रिलेटेड कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। ठाकुर जी की कृपा आप सब पर यूँ ही बनी रहे और आप सब हंसते मुस्कुराते खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। तो सबसे पहले तो मैं धन्यवाद बोलना चाहूँगी अपने व्यूअर्स का, जो कि आज मेरी वीडियो आप लोगों ने इतनी पसंद की, तो उसके लिए दिल से धन्यवाद। और ऐसे ही अपना साथ बनाए रखिएगा। तो चलिए शुरू करती हूँ मैं वीडियो। तो आज मैं वीडियो लेके आई हूँ, जैसे कि अब नवरात्रे चल रहे हैं तो कुछ कार्य ऐसे हैं जो हमें ज़रूर करने चाहिए, है ना। नवरात्रों में माता रानी के प्रसन्न करने हर कोई चाहता है, हमारी माता रानी हमारे घर में आई हैं तो हमें खुश करना चाहिए उन्हें। और कुछ काम ऐसे हैं जो आप बिल्कुल ना करें, उन गलतियों को करने से बचें, उनका विशेष ध्यान रखें। तो चलिए आज मैं उन्हीं से रिलेटेड कुछ आपको थोड़ी बहुत जानकारी देती हूँ कि कौन-कौन से ऐसे काम हैं जिन्हें हमें करने से बचना चाहिए ना। अगर आप चाहते हैं माँ दुर्गा को प्रसन्न करना तो कुछ बातों का ध्यान आप ज़रूर रखें, ठीक है। तो माँ दुर्गा की उपासना का सक-, उपासना करने से शक्ति की प्राप्ति की जा सकती है। और माँ दुर्गा का पूजन, दुर्गा सप्तशती का पाठ व्रत करके आप भी माँ भगवती का विशेष आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। और माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए आप क्या करें और क्या ना करें, तो मैं उसी के रिलेटेड आपके साथ आज वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो देखिए क्या करें, पहले मैं ये बता देती हूँ कि आप अगर हो सकता है, अगर आप कर सकते हैं तो कि आप क्या करें। तो सबसे पहले देखिए, जैसे हम पूजा करते हैं तो उसमें हो सके तो माँ दुर्गा के 108 नामों का जाप करिए। अपने घर में अखंड ज्योत अवश्य जलाइए। और नंबर तीन, सुबह शाम दोनों समय माँ दुर्गा की पूजा करें, आरती करें। शुरू करने से पहले आप गणेश जी का ध्यान अवश्य करिए दो मिनट के लिए, ठीक है। या गणेश जी की आरती से शुरू कीजिए, ध्यान करके उनको नमन करके। नंबर चार, मंत्र जाप या पूजा के तुरंत बाद भोजन ना करें, थोड़ा टाइम बाद करें। नंबर पाँच, बारह साल से बारह साल के कम उम्र की कन्याओं को प्रतिदिन फल पेठा का प्रसाद दें, ठीक है। जैसे थोड़ा बहुत आप जो भोग लगाएं, फल पेठा जो भी हो सके उसका प्रसाद दीजिए उन्हें, कन्याओं को। चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि क्या ना करें, किन कामों को आप करने से बचें, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहला, जब हम माँ दुर्गा जी का जाप कर रहे हैं, माता रानी का जप कर रहे हैं, तो उसे जाप करते समय आप शरीर को हिलाएं नहीं। दूसरा, गा गा के आप जाप ना करें।
माता रानी का जो है जाप करते समय ध्यान रखें कि आप शरीर ना हिलाएं, एकदम बैठ के ध्यान से आराम से तब जाप करें और गा गा कर जाप ना करें। जैसे कुछ लोग क्या करते हैं, गाते हैं जाप करते हुए, तो गाएं नहीं, जाप करें खाली। चाहे यही करें, ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ठीक है, जो भी कर सकते हैं आप। दूसरा, एक मिनट, मन में विचारों की पवित्र पवित्रता बनाए रखें, ठीक है। अपने मन और अपने विचारों की आप पवित्र पवित्रता सॉरी पवित्रता बनाए रखें, व्रत कर रहे हैं तो। नंबर तीन, नवरात्रि में अपनी माँ और माँ की उम्र की महिलाओं का अपमान ना करें कभी भी, उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। जो हमारी माँ हैं घर में और हमारी माँ की हम उम्र जो हमारी आंटियाँ हैं, चाची हैं, ताई हैं, बुआ मौसी हैं, जो भी हैं, अड़ोसी पड़ोसी हैं, तो उन महिलाओं का कभी भी आप अपमान ना करें, उनसे आप आशीर्वाद ही लें, उन्हें मिलें तो नमस्ते करें, जय माता दी बोलें, राधे राधे बोलें, जो भी आप बोल सकते हैं। तो वो तो आपको तो दिल से दुआ ही देंगी, आशीर्वाद ही देंगी, है ना। तो आशीर्वाद जिसके साथ होता है उसका तो भला ही भला है। नंबर चार, छल कपट प्रपंच और अपशब्दों का प्रयोग ना करें, ठीक है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि हमारे मन में कोई छल कपट प्रपंच और अपशब्दों का प्रयोग आप ना करें। बिल्कुल निश्चल होकर व्रत करिए माता रानी का। माता रानी आई हैं, हमने अपने घर में उन्हें विराजमान किया है, तो एकदम प्यार से और सच्चे दिल से और एकदम निस्वार्थ होकर पूजा कीजिए, ठीक है। नंबर पाँच, ब्रह्मचर्य का पालन करें, गलत लोगों की संगति ना करें। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, नौ दिन तक नवरात्रि जब तक चल रही हैं तब तक ब्रह्मचर्य का पालन करें, गलत लोगों की संगति ना करें, गलत लोगों के ना पास बैठें। तो ये कुछ छोटी से टिप्स थे जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी, कुछ बातें थी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा आप अपने अपनों में, ताकि अच्छी अच्छी जानकारी आपके अपनों को भी प्राप्त होती रहे। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। और मिलूंगी मैं न्यू वीडियो के साथ। माता रानी के दिन चल रहे हैं तो कुछ माता रानी से रिलेटेड ही वीडियो लेकर मैं फिर आऊँगी, हाजिर होंगी। और अगर आपको किसी दुविधा के बारे में या किसी माता रानी के लिए किसी बारे में भी कुछ भी जानकारी चाहिए, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं अवश्य उस पर वीडियो लेकर आऊँगी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो राधे राधे, जय माता दी। तो मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।